नमस्कार वेब दुनिया समाचायर में आपका स्वागत है और नज़र डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर स्वामी ने कहां मस्जिद सिर्फ इमारत है इसे कभी भी तोड़ा जा सकता है भारतिय जंता पार्टी के नेता सुब्रमन्यम स्वामी ने एक विवादित बयान दिया उन्होंने कहां मस्जिद धार्मिक स्थल नहीं सिर्फ इमारत है इसलिए उसे कभी भी तोड़ा जा सकता है उन्होंने यहां भी कहा कि सभी भारतिय मुसल्मान पहले हिंदू ही थे सुब्रमन्यम स्वामी के इस बयान का असम में जबर्जस्त विरोध हो रहा है और उनके खिलाफ मामला दर्श करवाया गया है असम भजपा ने स्वामी के इस बयान से पल्ला जड़ लिया है केज रिवाल को एक छोटा शहरी नेता मानते थे मोधी नरेन मोधी के बारे में एक नया खुलासा हुआ है यह खुलासा ततकालिन ब्रिटिश प्रधान मंतरी टोनी बलेयर के पूर्व मीडिया सलाकार लॉन्स प्रैस की नई पुस्तक दमोधी इफेक्ट इंसाइड नरेन मोधी's कैमपेंड टू ट्रांसफर्म इंडिया में किया गया है किताब के अनुसार लोकसभा चुनाओ की गतवर्ष 16 माई को जब सुबह मदगर्ना शुरू हुई थी तब नरेन मोधी अकेले अपने कमरे में ध्यान कर रहे थे जहां कोई टेली विजन नहीं चल रहा था और उन्होंने दिन में 12 बज़े तक कोई टेली फोन भी नहीं सुना इस किताब में वारानसी में आप प्रमुक अर्विन केजरिवाल और मोधी के बीच मुकाबले का भी जिक्र है केजरिवाल पर चुनाओ प्रचार के दौरान चुपी के बारे में पूछे जाने पर मोधी ने प्राइस से कहा मेरी खामोशी ही मेरी ताकत है आपको यह जानना चाहिए कि बड़े नजरिये में केजरिवाल और कुछ नहीं बलकि शहर का एक छोटा सा नीता है गोवा सरकार ने कहां जारी रहे की दो अक्टूबर की छुट्टी गोवा सरकार ने गांधी जैनती की छुट्टी को लेकर स्पष्टी करण दिया है कि गांधी जैनती का अवकाश नहीं हटाया गया है सरकार के कیلन्डर में गांधी जहनती का आउकाश दिया हुआ था गौर अलवे की इससे पहले गोवा सरकार की ओर से मौजुदा साल के लिए जारी की गई वानिज्य और अध्यकिक आउकाश की सुची से गांधी जहनती की शुट्टी हटा दी गई थी गुवा सरकार के इस फैसले से राजनिती जगत में हड़कम बच गया था सभी विरोधी राजनितिक पार्टिया इसका विरोध कर रही है भूमी विदेख के खिलाफ यूपे में आंदोलन करेगी आप सुत्रों के अनुसार आम आदमी पार्टी इस मेहने के आखिर में भूमी विदेख के खिलाफ उत्तर प्रदेश में एक आंदोलन शुरू करेगी नहीं दूसरी और संकटों से घिरे पार्टी नेता योगेंदर रयादाओं ने हरियाणा में एक ऐसा ही आंदोलन शुरू किया है अर्विन केजरिवाल के लोटते ही आंदोलन और पार्टी के विवाद पर विस्तृत चर्चा की जाएगी